नमस्कार मैं रोज, लास्ट टू विक से एक ही टॉपिक का कंटिनिशन मैं कर रही हूँ, मगर आज मैं इस टॉपिक को कंक्रूट कर ही दूँगी मेरे दो वीडियो से मैं यही बात बताना चारी हूँ कि मेरे कर्द मुझे मोक्ष नहीं दे सकते मैं स्वर्ख जाओंगी तो इसका पूर्ण विश्वास मेरे अच्छे सभाव की वज़े से नहीं, बलकि मसी के विश्वसनी होने की बज़े से हैं उनके प्रॉमिस की वज़े से हैं कि जो कोई भी प्रभूई शुपर विश्वास करेगा, वो धार पाएगा विश्वसनी एक परमेशन ने मेरा हाथ पकड़ा, मैं खुद खड़ी नहीं हुई, बलकि उन्होंने मुझे खड़ा रखा, बस यहीं बज़ा है क्राइस का प्रॉमिसी है जो हमें एशुरंस आश्वासन देता है, मगर फिर भी हमें पूरा आश्वासन तब तक नहीं आएगा, जब तक कि पवित्र आत्मा, हमारी आत्मा को परमेशर को अब्बा फादर बुलाने का कॉन्फिदेंस ना दे दे, और हमेशा हमसे यह कहता है कि तो खुदावन की बेटी है या बेटा है, वरना हर गलती पर हम डरते रहेंगे कि क्या हम स्वर्प जाएंगे या नहीं जाएंगे, जब भी कोई इशु की पिछे चलने के लिए तयार होता है, तो इशु को मरे हुवों में से जी उठाने वाला वही पवित्र आत्मा, पहले हमें मारने और फिर एशु में जी उठाने का काम करता है, एक एक्जामपल से इस बात को मैं समझाती हूँ, माल लीजे कि मुझे कोई इंफेक्शन हो गया, जिसकी वज़े से मुझे बहुत हाई फीवर हो गया, और फीवर के लिए मैंने पैरसेटमोल ले लिया, और म गिल्ट का वो फीवर उतर गया, मगर पैरसेटमोल से इंफेक्शन को ट्रीट नहीं किया जा सकता, उसके लिए एंटिबाइटिक का कोर्स की जर्रत होती है, क्योंकि पैरसेटमोल 6 घंटे के लिए फीवर को रोक के तो रख सकता है, मगर उसके बाद फीवर फिर से चड़ जाएगा, और जैसे एंटिबाइटिक का कोर्स शुरू करते हैं, तो धीरे धीरे फीवर की तीवरता कम होती जाती है, और फिर बाद में बोडी नॉर्मली फंक्शन करना शुरू कर देता है, हमारे लाइफ में भी कुछी इस प्रकार काम करता है, हम पाप के फल और व्रिक और फिर जड को सुखाने लगते हैं, और जड से ही इसे हम से अलग कर देते हैं, और इसी पॉइंट पर कृस्यानिटी बाकी धर्मों से अलग खड़ी होती है, क्योंकि बाकी हर धर्मे हम पाते हैं कि एक सुप्रीम पावर, एक भगवान होता है, जो पापियों को नाश कर अच्छे धर्मी लोगों को बचाते हैं और उसके लिए कई रूप में आते रहते हैं मगर क्रिश्यानिटी यह है जो एक ऐसे सचे परमिश्य से हमें मिलाता है जो पापियों को भी बचाने इशू बन आये और पापियों का नहीं बलकि पाप का नाश करने के लिए पवित्र हमें लड़ने के लिए ना छोड़ हमें अनाथ ना छोड़ एक हेलपर को हमें दिया जो हमारे साथ खड़ा होता है और जिसके साथ चल चल कर हम मोक्ष तक पहुंच ही जाएंगे मेरे इन तीनों वीडियो को देखकर शायद आपके मन में एक सवाल उठ सकता है कि हम कितनी भी कोशिश कर ले क्राइस की तरह परफेक्ट नहीं बन सकते और अगर सिर्फ विश्वास ही काफी है तो कर्म या कारी का क्या कोई फल नहीं इसका एंसर मैं आपको एक लांस एक्जामपल देकर बताऊंगी मगर मुझे अच्छे से पता है कि ये इंपॉसिबल जॉब है मगर मुझसे पहले एश्यू इन हंडेड आरो को करेक्ट पॉइंट पर मारकर परफेक्ट ओबीडियन्स जदाया रोमस 5.19 कहता है कि एक मनिश्य की आग्या का उलंगन से अनेक पापी ठहराए गए बैसे ही एक मनिश्य की आग्या कारिता से अनेक मनिश्य धर्मी ठहराय जाएंगे इश्यू के परफेक्ट आग्या कारिता 100 ओट ओफ 100 एरो पॉइंट में डालने की वज़ा से मैं उनके उस एक्ट पर विश्वास कर धर्मी ठहराय जाऊँगी मेरे सामने भी same target रखा गया है same spirit दिया गया है मैंने arrow माना शुरू किया पहला 20 arrows board के पास से काफी दूर गिरा फिर 60-70 तक पहुंचते पहुंचते मेरे arrows थोड़े थोड़े board के आजू बाजो तक पहुंचने लगे और 99th arrow board के एक कोने तक पहुंचा और आखरी सववा arrow वो circle के last line तक पहुंचा और फिर मैं मर गई और इस condition में मैं न्याय के सियासन के सामने खड़ी हूँ permission ने मुझे से पुछा तेरा life कैसा था तू मेरे बेटे जैसा बन पाई arrows को गोल में मार पाई क्योंकि as a Christian मेरे सामने एक ही गोल है Christ जैसा बना sin का मतलब है missing the mark, missing the goal मगर मैंने उस point को ठीक वैसे नहीं hit किया जैसे issue ने किया तो सिर्फ zero ही mark मुझे मिलेगा permission के सवाल का जवाब सिर्फ एक ही मेरे पास होगा Lord I tried मैंने तरीके से निशाना सादा था मैंने पूरे विश्वास के साथ माना भी था कि मैं मसी के साथ क्रूस में चड़ाई गई अब मैं नहीं परन्तु मसी मुझ में चीवित है मगर फिर भी I was never like your son मैं कभी आपको ना लोगों को ना पडोसियों से वैसा प्रेम कर पाई जैसे आपके बेटे नहीं किया अगर आप मुझे नर्क में भी बेज दो तो मुझे कहने के लिए कुछ नहीं बचा क्योंकि एक भी एरो गोल में नहीं मार पाई I don't deserve this heaven because I am not like your son और इस पॉइंट में परमेश्च का जवाब कुछ ऐसा होगा तो बिलकुल सही है तेरे life देखा जाए तेरे कारे देखा जाए तो तू सिर्फ नर्ग की भागीदार है मगर मैंने तेरे arrow को नहीं बलकि ये देखा कि तू किस पर focus कर रही है क्योंकि मेरा aim Christ है उनकी आध्या करता ही मेरा target होने की वज़़े से मैं धर्मी ठहराए जाओंगी इसी को कहते हैं विश्वास के दवारा धर्मी ठहराए जाना We are not going to heaven by our effort, by our works We are going to heaven by grace and by faith Because salvation is by grace, by faith फिर यही कोशन है अगर की तो क्या कारी का कोई रोल नहीं जरूर है क्योंकि कारी के बिना विश्वास व्यर्थ है मरा हुआ है और हर वो काम जो हमें मसी से जोड़े रखता है और उनके जैसे बनने में मदद करता है वो सभी counted होगा चिली इसी के साथ इस टॉपिकों में विराम देती है वैसे कहने के लिए और भी बहुत कुछ है लेकिन अब और इस टॉपिकों मैं खिशना नहीं चाहती दुआ मांगती हूँ कि आप लोगों के लाइफ में ये वीडियो यूस्फुल हो इसी दुआ के साथ मैं रोज आप लोगों से विदा लेती हूँ अगले थर्ज़े फिर से कुछ नहीं बातों के साथ मुलाकात होगी तब तक के लिए अपना ख्याल रखे एक खुश रही है मसी से जुड़े रही है और मेरे चानल को लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करते रही है और हाँ एक और बात आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों के हर प्यारे प्यारे कमेंट के लिए एश्व मसी आप सभी को आशेशित करें धन्यवाद